हफ्ते के आक्री दिन बाजार में है चारो तफ हरी आली का माहौल निफ्ती दिन की उचाईयों पर 15,900 की तरफ दस्तक लेता हुआ और बैंक निफ्ते भी 35,000 के पास पहुँचने की कोशिश करता हुआ बड़ा सवाल ये कि क्या हफ्ते की दमदार क्लोजिंग देखने को मिलेगी क्या रिकोर्ड आईज के आसपास पहुँचकर होंगे बन या फिर आएगी मुनाफ़ा उसली अगले हफ्ते रहेगी वाइदा खरोबार की महिने की एक्सपारी भी ऐसे में क्या करें आप तयारी र गंटे के लिए बड़ी बाते क्या है विकुल देप और बड़ी बातों में देखे तो दुनिया भर के बाज़ानों से जो अच्छे संकेत मिले उसके दम पर भारती बाजार मजबूती बनाते हैं लेकिन हमारी मजबूती ज्यादा बहतर ज्यादा क्वालिटी वाली दिख पचास अंकों की तेजी के साथ निफ्ति 15,875 के ऊपर निकलता हुआ दिन की उचायों पर पहुंच चुका है अच्छी बात है कि निफ्ति बैंक भी मजबूती के साथ ट्रेड करा है इस मजबूती में दो प्राइवेट सेक्टर बैंक का सबसे जादा योगदान है एक्सि नकिजु की उम्मीद में एक्सिस आईसे से कोटक में खरीदारी होती दिख रही है रियल स्टेट शेर मजबूत है फमसी जी में तेजी है प्राइवेट बैंक सो हम बात करी चुके है इसके लावा मेटल और आईटी यह दो और इंडेक्स ऐसे हैं जहां से अच्छी तेजी दीन दिन तक तो खेर तेजी से बंदी हो चुके हैं लगातार चोथे दिन आज अमेरिकी बाजार तेजी का चौका लगाने के मूर में दाव फीचर सेंचुरी मार्कर ट्रेंड करता हुए दिख रहा है और यह भारती बाजारों को पसंद आता नजर आ रहा है तो यह है जैसे भी लगनी रादीप की वीकेंड है तो बुद्धवार को जो चुट्टी मिली है उससे अभी तक तो वीकेंड वाली फीलिंग ही नहीं आ रहे है ऐसा लग रहा है कि इतना बड़े मार्केट में एकात दिन और चल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन फिर जो भी है हफते का आखरी दिन है और आज की क्लोजिंग दमदार होने के पूरे-पूरे आसार आपके लिए जीदी बिलकुल सर तो दमदार क्लोजिंग के लिए तयार है कल भी सर डबल सेंचरी लगाई थी और डेज हाइपर बाजार बंद वह था अभी भी हम डेज हाइपर ट्रेड कर रहे हैं बट वही कंजेशन जोन के पास आ रहे हैं सर जो सुबह आप बात भी कर रहे थे पंदरा नौ अटक सकते हैं या यह कहना तो आसान काम है कि हाँ साथ ही दीप यह चीज है कि ऊपर भी निकलेंगे किसी दिन 16,000 के लेकिन जब तक 16,000 को पार ना करें तब तक 15-916,000 के रेंज में खरिदारी करना थोड़ा सा रिस्की है यह रेंज यह लेवल प्रॉफिट बुकिंग करन दी दोनों तरफ के एक बार आपका stop loss trigger होगा वह एक बार कोई भी हो सकता है वो इस बार ही हो सकता है सपर्ज आप रेंज में कांट्रा ट्रेड लेने की शुरुवात आज से करें और आज इस stop loss trigger हो जाए पॉसिबल है एवर्टिंग इस पॉसिबल इस मार्केट में जरागी कि सुबह हम आईडिय की बात करें से 2 मिट में देखें दो मिन लेट होता है शायद को भी नहीं होता लेकिन हो जाता है कि आप किसी चीज को सोचते हैं कुछ अलग हो जाता है लेकिन पॉइंट यह कि 15,960 यह वह रेंज है जहां पर बार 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 जार अटक रहा है तो इस रेंज में खरीदना रिस्की है प्रोफिट बुक करना सेंसिबल है और बेचना थोड़ा हिम्मत का काम है आपके पास सिंपल है अब जब आप 15,900 पर बेच रहे हैं तो आपके लिए यह है कि 16,000 सो पॉइंट की रिस्क लेकर बेचना है तो मेरा यह समझना है जब तक 16,000 को पार ने करें तक 15,900, 15,950 खरिदारी करने के बजाए प्रोफिट बुकिंग करने का लेवल ज्यादा है पहली चीज़ और अगर आप एग्रेसिव ट्रेडर हैं तो फिर आप शोर्ट भी करें कोई दिपकत नहीं तो दोनों तर से आप ट्रेड ले सकते हैं इसमें कोई संकेत भी अच्छे हैं लेकिन वही है कि जब तक आप 16,000 पार ना करें तब तक एक बार 15,900, 15,950 की रेंज में प्रोफिट बुक करके इंतिजार करें और अगर 16,000 पार कर ले तो आप अपनी शोर्ट भी काट लें डबल लोंग भी कर लें फिर 16,200, 16,400 की तरफ का हम ट्रे खरीदारी बढ़े आती भी दिखेगी और तब हम भी मूर चेंज कर लेंगे अधर वाइस हम थोड़ा रेंज में फसे हैं तो मेरा यह समझना है यहां पर इतनी अच्छी तेजी होने के बाद रिस्क रिवोर रेशियो धीरे धीरे ऊपर की तरफ आपके लिए इंडेक्स मे खरीदने की राय दिये तो निफ्टी के जो दिगट शेर है वहां पर लगातार खरीदारी की राय तो स्टॉक स्पेसिफिक टेजी आप कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं बाकि इंडेक्स के लिए से आप थोड़े रिस्की जोन में आ रहे हैं यह ध्यान में रखना जरूरी है जी बिल्कुल सर रिस्की जोन में थोड़ा आ रहे हैं यह ध्यान में रखना जरूरी है और रेंज के उपरी स्थरों पर आ रहे हैं यह इंपोर्टन है और सर यह हफता पिछले फ्राइडे से अगर आप हफते को गिने तो काफी इंट्रेसिंग रहा है पिछले ह आप रहे हैं और इसी हफते में काफी उतार चड़ाव होते हैं अब देखते हैं वापस रेंज के उपरी सरों पर बाजार किस तरह का आक्शन दिखाएगा आए फिर जान लेते हैं कौन से इवेंट्स पर है बाजार की नजर और साथी खब्रों वाले शेर्स आज कौन से है वरुन और देवानशी हमार साथ तेयार हैं देवानशी गुड़ आफ्टरनून आपसे करते हैं शुरुआत बताई कौन से इवेंट्स पर है नजर बुड़ आफ्टरनून आज सबसे पहले तो नतीजों पर नजर रहेगी JSW Steel और साथी Reliance Industries इसके नतीजों का बजार को इंतजार है इसके साथी वायदा बजार में आज United Spirits, Amboja Cement इसके नतीज़े आने वाल है और शाम को आपको थोड़ा सा स्पूर्ची इवेंट जो बन साथी Cash Market में बहुत सारी Companies हैं जैसे कि MCX इसके साथी Zen Technologies है इन सब के Numbers आते हुए दिखेंगे और Indocent Bank जिसकी बोड बैठक आज होने वाली थी अब वो पोस्पोन होके कल हो चुकी है कल बोड की बैठक होगी और पूंजी जुटाने पर यहां पर फैसला होता हुआ चाहिए आपके लिए कुछ important triggers और इसमें धेरो नतीजों है जहां पर आपको रखनी है नजर उसके दम पर बाजार action में भी है आए कुछ नतीजों जो अलड़ी आ चुके हैं और साथ ही खबरों वाले शेर्स कौन से इस पर भी नजर डाल लेते हैं वरुन हमार साथ तयार ह आए गुड़ आफ्टन दीप तो सबसे बड़ा जटका तो आज टेलिकॉम कंपनीज को लगा कि उनकी जाची का थी एग्यार की रिकालकुलेशन को उसको सुप्रीम कोट ने खारिज कर दिया है इसका इंपक्ट आपने वोड़ा फोन पे देखा जहां पर शापकाट देख महिंद्र हॉलिडेस 29 जुलाई को बोनस इशू पर बोड़ बेटा करने वाला है रिजल्स के साथ साथ इसके पहले आपको याद होगा महिंद्र लाइफ स्पेस ने गोशना की ती इसके बाद महिंद्र हॉलिडेस में भी बोनस शेर की गोशना की है कि उस पर विचार परकार NMDC में करीब 90 लाग शेर जो है वो बेचने की योजना बना रही है इसके अलाव कुछ नतीज़ जो है उसमें फेडरल बैंक मुनाफा 367 क्लोस पर आया है हमारा अनुमान 375 क्लोस का था ग्लास NPS बढ़े हैं करीब करीब 3.4% से बढ़के जो है यह 3.5% पर आया है प्रोविजिंग जो है वो भी बढ़ी है 390 क्लोर से बढ़के 640 क्लोर के आसपास आई है तो यहां पर थोड़े हलके नोट पे कमजोर नतीज़े है मैनन बैरिंग सालदर साल नतीज़े काफी बैतर है मुनाफा 2.8 क्लोस से बढ़के 8.5 क्लोस पर आया है हाला कि कॉटन कॉ लेकिन ऑप्रेशन परफरमेंस थोड़ा वीक है सालदर साल भी 23% से घटकर जो कमनी का मारजिन है वो करीब 22.9% का आसपास आया तो मामूली गिरावट वहां देखने मिली है अतुल लिमिटेड यहां पर मुनाफा 118 क्लोर से बढ़के करीब 166 क्लोस पर आया तो अच्छे परफरमेंस अभी SKF इंडिया के भी नतीज़ा आया थे जहां पर आक्शन है ब्रॉडर मार्केट में बढ़िया तेजी है और अनल जी एक शेर जिस पर वापस नजर डाल रही है डेज हाई पर ट्रेट करते हुए दिख रहा है JSW एनरजी इस पर जड़ा आप से फिर से रह प्रेश राइस है बेचे की वह बिल्कुल देप हम लगाता रहा है मुझे यादे दो दिन पहले ही आप पूछ भी रहे थे 200 रुपे पर क्या करना चाहिए तब भी मेरे यही राथी कि रहिए आप इसे हड़ बड़ी मत करिए जल्दबाजी मत करिए 225 का पहला टार्गेट मेरे राइ अब भी मत कीजिए हड़ बड़ी मत कीजिए जल्दबाजी मत कीजिए अगर आपके 150 के आसपास एंट्री है 235 तो बहुत जल्दी बहुत तेजी से भागा है थोड़ा बहुत प्रोफित बुक करना चाहिए तो करे बट अधरवज अभी भी होल करें कोई दिक्क हैं प्रोफित बुक कर सकते हैं अब भी मोका है आपको खोल करना चाहिए JSW एनरजी जरा चार्ट पर एक बार राए ले जाए बंसल जी देखे JSW एनरजी के चार्ट तो दीजिए अपनी राए अनिजी चार्ट एक्दम भेतिरेन हैं एकदम अंचार्टी टरिटरी में चल रहा है नीट क्लीन क्लियर ब्रेक आउट है बायों डिक्लाइन वाला स्टॉक है और अनिजी इसको तो आपने काफी निश्ले तरों पर रिक्मेंट करा और जिन्स तरों के बाद दिपांशू कर अनिजी अगर आप रिक्लेट करें तो बीछे आप ये कोविट की सेकिंड वेप से पहले एक बार दिल्ली भी आया थे और तब भी इस पर चर्चा होई थी और तब तो ये स्टॉक डवल डिजिट के अंदर था तो एक बहतरी आप मूव देखने को मिलाया जिसने नीचे का लिया हुआ है वो होल्ड करें करेक्शन पर खरेदारी की राय होगी JSW Energy में ओके तो करेक्शन पर खरेदारी की राय है अब जब आएगा तब आएगा करेक्शन क्योंकि पिछले कुछ समय से तो एक तरफा तेजी दिखा रहा है बड़िया मोमेंटम में आते हुआ है JSW Energy और अपने टार्गेट्स भी अचीव करते हो दिख रहा है अधा है समय जी दिबांशू मैं जो स्टॉक को बाय दे रहा हूं वो सब को सुनके अच्छा रगेगा क्यूंकि स्टॉक जनरली चलता नहीं है और आज ये चलनने को तयार है और आज एक बहुत स्टॉंग केंडल फॉर्म हो रही है और अब यह यहां से पक्का चलना चीए स्टॉक का भाव चल रहा है 212.50 पैसे स्टॉक का नाम है ITC ITC के अंदर आज एक बहुत स्टॉंग केंडल फॉर्म हो रही है दिबांशू मेरे को ऐसा लग रहा है कि यह स्टॉक यहां से कम से कम 10 से 15 रुपे की तेज़ी दिखाने को तयार है ITC यहां पे CMP पे खरदारी कर 208 रुपे 50 पैसे का नीचे में स्टॉप्लोस लगा है डाउनवर्ड स्टॉपिंग ट्रेंड लाइन का इसने आज ब्रेक आउट दिया है पिछले 10 दिनों के अंदर पिछले 7 दिनों के अंदर इसने छोटा सा फ्लैक पैटन का ब्रेक आउट दिखाय है डेली चार्ट में और वीकली चार्ट में दोनों में मेरे को अच्छा लग रहा है कोई ना कोई न्यूस जरूर आनिची आइटीसी में अभी यहां से क्योंकि जिस तरह की केंडल फॉर्म हो रही है यह मेहनों के बाद ऐसी केंडल फॉर्म हो रही है जिसको देखते वह लगता है कि उपर में इमीजेट टागेट बनेगा 208 रुपे का और दूसा टागेट बनेगा 221 रुपे का ऑप्शिंस के जरी भी इसमें ट्रेड लिया जा सकता है 215 वाला कॉल अभी CMP पर खरदारी करें 2 रुपे का नीचे में स्टॉप लोस लगाए उपर में 3.5 रुपे से लेके 4 रुपे के टार्गेट 215 के कॉल के अंदर देखने को मिल सकते हैं और स्पॉर्ट लेवल में 221 रुपे तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं दो से तीन दिन का ये ट्रेड है खरदाई करके चलने का सला रहेगा ITC में अनल जी आज तो बढ़िया दिन बनते हुए दिख रहा है बाजार का बाकी सारे स्टॉक्स पार्टिसपेट करें न करें ITC परफॉर्म कर रहा है नतीजों से पहले 3% की तेजी ITC में बनते हुए दिखरी है सर क्या भी यो बनता है फाइनली ITC भी थोड़ा आक्शन में आते हुए दिख रहा है बिल्कुल दीप मैं एक ही चीज कह सकता हूँ आज सुबह का आइडिया का कॉल थोड़ा गलत हो गया और गलत भी मतल़ा एकदम से ही हो गया तूरंती बोलते तो जिन लोगों को आइडिया में नुकसान लगा हालां कि बहुत सारे लोग एक्जीट कर भी नहीं पाए होगे लेकिन दोसुरुपे के नीचे की रिस्क नहीं के बराबर है खतम तो कभी नहीं हो सकती है मार्केट है कभी बी किसी बीतरव की रिस्क रहती है तो अगर आईटीसी आपके पास है नहीं है तो फ्रेश खरीदा जी कीजिए जो सुमिच जी कह रहा है बिल्कुल हंडेट परस सेफे हो सकता है आज का जो मूँ है वो कल चुकि नतीजे आने वाले और नतीजियों के पहले का मूँ हो सकता है लेकिन एर्रेस्पिक्टिव और रिजल्स मुझे लगता है कि यह एक ऐसा स्टोक है जो आपके पॉर्टफोलियो में जरूर होना चाहिए पेशन स्टेस कर रह करेगा तो आपके चेहरों पर मुस्तान जरूर लेकर आएगा यह मुझे बरूस है तो ITC डिफिनेटली खरीद कर रख सकते हैं और हमारे एक और ITC बूल है कुनाल जी जरा उनसे भी राही लेजिए कुनाल जी आइटीसी जरा बताएं सर्थ अरे जी बिल्कुल मैं और राकेश जी भी ITC की चर्चा कर रहे थे फिर अने जी जिस तरह का यह चार्ट है जितना लोगों का इंट्रेस्ट है इसी के चलते हैं और विकल्प तलाशने लगे बहुत जबरदस्त ब्रेकाउट आया है और सबसे अच्छी बात अने जी है कि अ 240 के लेफलस आपको देखने को मिलेंगे तो पूरी तरह अने जी शुमिज जी और आपके साथ हैं और अने जी साथ में चार्ट कॉर्णर भी है बिल्कुल यह अकुनाल जी और आकेश जी के लिए बिगल चार्ट कॉर्णर का बताएं सर अने जी चार्ट कॉर्णर के बाद एक सवाल भी है आपसे तो एक बार आईएगा एज और अने जी जो चार्ट कॉर्णर पिक है वो है उनाइटीट स्पिरिट्स में ख्रिदारी की राय है जिसके अंदर आज एक ब्रेक आउट देखने को मिल रहा है काफी दिनों से स्टॉ करेक्शन के अंदर था आज एक नेक्ट लाइन को तोड़ रहा है एक पॉजिटिव क्रॉस ओवर यहां देखने को मिल रहा है बोथ लीडिंग और लाइगिंग इंडिकेटर्स पर ओवर टू कुनाल जी पारी जी देखें सारे लिकर स्टॉक्स में ब्रेक आउट आता हुँ दिख रहा है जबरदस तेजी रैडिको खेतान में बन रही है और अब मेक्डॉवल्स यानिकी उनाइटिट स्पिरिट्स की बारी है यहां पर एक बुलिश फ्लैग पैटर्न का ब्रेक आउट चार्ट पर देखने को मिल रहा है बाय करके चलना है स्टॉप लॉस रखें 672 रुपे पर 672 के स्टॉप लॉस से मेक्डॉवल्स में खरिदारी करें पहला टार्गेट 705 रुपे का दूसरा टार्गेट 725 रुपे का तो 725 के टार्गेट के लिए मेक्डॉवल्स में खरिदारी करा साथ सो पचीस तक के टार्गेट के लिए करें खरीदारी मेकडोवल्स जाने की युनाटेट स्प्रिट्स में यह है राए आपके लिए कुनाल जी और आकेश जी की तरफ से आते ही चेस सो बहुत तक का स्टोप्रों सगातर तेजी करने के राए 705 का पहला और छोटा टार्ग वागले साब तो है ही हमारे साथ है और हाँ सुबी जी भी हमारे साथ है आई यह जो एक्शन में आ रहे है जूबिलेंट फूर्ड पांच परसेंट ऊपर है आज के सेशन में वागले साब चार्ट देखिये और राय दीजे अपनी हो सकता है जोमेटों की दमदार लिस्टि यहां पर फ्रेश एंट्री में थोड़ा सा कॉशन यह करूंगा क्योंकि स्टॉप लॉस आपका नहीं बैटेगा 3400 का स्टॉप बहुत लंबा है यहां से लेकिन मोमेंटम कंटीनू हो सकता है मुझे यह 37 37 20 तक जाते हुए लेकिन यह से फूल देखा जा सकता है इस प्रेकरन में थोड़ा सा रिस्की होगा थोड़ा सा कंब समय के लिए थोड़ी से करेक्षन आती है थो लेना ठीक करें थोड़ा करें तो बहतर रहेगा वह प्रेक्षन कब आता है इंट्रेसिंग रहेगा क्योंकि कल भी 10-11 परसेंट बागा था आज भी देखें तो 5% उपर ही है सुमित जी के पास एक और कॉल आ रही है उनकी तरफ से सुमित के सुपर हिट बता है सुमित जी दिपांचु जिस तरह से बैंक निफ्टी ने लोवर लेवल से रिखवरी ली है लोवर लेवल से आज एक रिबांड दिखाया है मेरे को लग रहा है जैसे ही 35,000 का लेवल टूटेगा बैंक निफ्टी में अगले हफते में हमें बहुत बढ़ी है और बहुत एक अच्छा अपसाड मूब बैंक निफ्टी में उपर की तरफ लेखने को मिलेगा मेरे को यहां से स्ट्रॉंग अपसाड मूब दिखता है बैंक निफ्टी में तो जो दिगगत स्टॉक है वो तो चलेंगे ही चलेंगे इसके साथ साथ जो छोटे स्टॉक से उनके अंदर भी एक इस बार अच्छा अपसाड मूब देखने को मिलना चीए तो जो स्टॉक मेरे को लग रहा है कि candle form हो रही है positive side की कल का high stock अभी break कर रहा है पिछले 10 से 11 दिनों के fall के बाद बापस से अब तेजी की शुरुवात हो रही है आयोबी के अंदर और यह stock यहां से कम से कम 10% उपर में 25% का upside move मेरे को लगता है जल्दी दिखाएगा आयोबी को यहां पर CMB पर खरदारी करे stop close नीचे में लगा है 23 रुपे 90 पैसे का 23 रुपी 90 पैसा उपर में जो target बनेगा 28 रुपे का पहला बनेगा 30 रुपे का दूसरा बनेगा एक हफते का view लेना है stop close लगाना है 23 रुपे 28 से 30 के targets के लिए आयोबी में खरदारी करके च भी खरदारी हो रही है तो PSU Banks आज एक अच्छी भूमिका निभा रहे हैं बाजार में अच्छा contribution यहां से आते हुए दिख रहा है आएए चलते हैं विश्वेश जी के पास बिगल उनके लिए विश्वेश के विशेश गुराफन विश्वेश जी बताएं सर देखें मेरा यह मानना है कि शायद विश्वेश बैंक जो है वो लीट फरंफरंट करेंगे तो आई से एक से लगता है कि बैंक निफ्टी को यहां से काफी उपर लेके जा सकता है और लॉंग विश्वेश बैटर तो जू ट्रेड मुझे समझ में आ रहा है जिसमें बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही रिस्क रिवर्ड है वह है बजाज फिंसर्व करेंटली फ्यूचर में जुलाई फ्यूचर 13,170 के पास चल रहा है मुझे लगता है यहां पर 13,000 का stop loss रखना चाहिए और यहां खरीदारी करनी चाहिए और जिसाब से इसमें टागेट बन रहा है मुझे लग रहा है अल्मोस्ट छैसों रुपे तक की मुझ आनी चाहिए अगले दो या तीन दिन में तो 13,480 और 13,800 के लिए मुझे लगता है बजाज फिंसव को खरीदना चाहिए बहुत ही एक short correction दिया था वो correction के अंदर में momentum में बहुत ही beautiful pattern बना है मुझे लगता है आज का जो 10% OI addition है और price moon नहीं हुआ है that means that OI is added ahead of the sharper move in the coming days तो बजाज फिंसव को खरीदना चाहिए विद थरीन थाज़न स्टॉपलोस इविंच्यो टागे थरीन थाज़न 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 फिंसव पर आ रही है विश्वेश जी की तरफ से रहे दिगज फानाशल के participation का समय आते वे दिख रहा है और इसलिए इन स्टॉक्स में आप बढ़िया तेजी इस समय बनते वे देख रहे हैं तो चलते हैं विश्वेश जी की कॉल बजाज फिंसव जहां पर आप कर कर सकते हैं खरेदारी इस समय इसके साथ ही कुछ और काउंटर जहां पर आपको बढ़िया मूव आती हुई दिख रही है आपको बढ़िया तो चलता ही जा रहा है जिसरीगी का टेकनिकल स्ट्चर रहा है तो जिनके पास है दिपांचू होल्ड करें करेक्शन पर ख़दारी की रहे होगी अगर 850, 850, 845 के आराउन मिल जाए तो वो अच्छे स्थर हैं इसको बाइ करने के लिए बिलकुल तो यह है अच्छे सर थोड़ा करेक्शन अगर मिले 850 के करीब आते हो दिख सकता है तो फिर वहाँ पर आप और एक्शन बनेंगे बट मिट काप स्मॉल काप स्पेस में नजर रखे यहां पर आपको बढ़िया तेजी का महल आते हो दिख रहा है जैन साब हमारे स इसके भी नतीज़े है और वहाँ पर भी जबरदस तेजी बन रही है क्या चल रहा है इस इंकाउंटर्स में सर बिलकुल जबरदस कर रहे हैं सही आपको याद रहा है वेंट मैंने 10 की कमाई में दिया था और जबरदस यह स्टॉक चल रहा है और सारी इन फैक्ट यह अच् की वज़े से activities इतनी affected नहीं वही तो उसका एक बहुत अच्छा वो दिख रहा है मुझे भी इतनी उम्मीद नहीं थी कि इस तरीके से results इस quarter में आएंगे और मेरे इसाब से बिलकुल जिन्होंने ले रहा है वो hold करके रहे हैं वेंट इंडिया बहुत ही जबरदस result है और नी वो भी बढ़िया है एसकेफ जेनरली स्लो चलता है बड़ भी बढ़िया है तो इस तरीके से market वापस से एक healthy correction देने के बाद उपर आ रहा है तो अनिल जी मुझे लगता कि वापस से कहीं वह 16,000 वाली गुहार लगाना शुरू कर दे ताकत लगा दे पिछली बार Thursday के दिन ह अनिल जी दिपांचु जी आपको और मार्केट को और सारे पैनलिस्ट को आज और कल दोनों का confusion है तो आज अब लाइफ बोलना चाहरा हूं बिल्कुल जेन साब आपको भी और सारे पैनलिस्ट को गुरू पुरू निमा के बहुत बहुत शुब काम ने अच्छा गुरू पुरू निमा के साथ ही आज ओलंपिक भी शुरू हो रहा है तो आज मतलब आप वैसे सारे लोग इतने बड़े-बड़े मार्केट के लुए तो कोश्ट तो हैं कम से कम इतने सब जितने खिलाडियों उनको गाइड करते हैं तो उनके गुरू है तो जो खिलाडी है और जो गुरू है दोनों के लिए कुछ विशेश आयो जन होगा मैं सोचा हूं अब दीब आज फ्राइडए आयो वैसे तो ध्यान नहीं रहा पहले मस्ति की पार्ट से लागा प्लान करते थे लेकिन अब कुछी सारे इस पर से नहीं तो साड़े तीन बजे थोड़ी कुछ ने कुछ मस्ति इस पर की जाए और वो इंस्टेंट टोपिक एक मेरे दिमाग में आ रहा है यह तो यह रखा जाए कि भाई अगर आपको कोई के खेलने का मोका मिले ऑलंपिक में जाके तो आप कूं सा वाल खेल होगे ठीक है इसका जवाब तयार रखेगा साड़े तीन बजे में इसका जवाब आपसे लूँगा कि अगर आपको भोजा जाए ऐस तो तो इस पर भी हम तर्चा करेंगे थोड़ी देर में आइए इस बीच नतीजों के लिए आज से भी जो भी रिजल्स प्रियू तैयार है जिन जिनके रिजल्स का अनुमान तैयार है जल्दी से एक के बाद एक रख दिये जाए बिल्कुल सर और वरुन आशिश दोनों हमारे साथ तयार है जेस जबली स्टील और रिलायंस दोनों के नतीजों पर नज़र है दिगज रिलायंस से करते हैं शुरूबात वरुन बताईए क्या है इस बार बाजार का अनुमान देखें के नतीजे हमें कॉटन कॉटर देखनी वाला है खासका जो OTC कारोबार है वहां पर अच्छा प्रदेशन रहेगा पैटकेम के जो माजिन से वह अच्छा आएंगे हाला कि रिफाइनिंग में थोड़ा प्रेशर रह सकता है क्योंकि जामनगर की जामनगर की जो रिफाइनरी थी खुछ समय के लिए बन थी तो उसक आपको देखने मिलेगा लेकिन बाकी पैरामीटर पर जो ऑईल का कारोबार है वहां प्रदेशन अच्छा रहेगा तो दिक्कत कहा होगी दिक्कत होगी कमनी के रीटेल के कारोबार पे खासकर एप्रिल और में में जो लॉकडाउन सुए थे उसका इंपाक्ट देखने मिले बारा हजार कोड के आसपास या सकता है जियो का परफोर्मेंस पे नजर रखना क्योंकि स्ट्रीट पर काफी लोग मान के चले कि आर्पूस थोड़े बढ़ सकते हैं पिछटे बार 138 के आसपास ते इस बार 139 140 के आसपास का अनुमान लगया जा रहा है कुछ कह रहा है कि गिर भी सकते 137 के आसपास इसके नामने 137 से 140 की रेंज रखी है इसके बीच में आएंगे हाला कि साल 10 साल भी आप अगर आप नतीजे देखेंगे तो यहाँ पर नतीजे साल 10 साल अच्छे रहेंगे लेकिन साल 10 साल माजिंस में गिरावाट होगी और मुनाफा भी गिरेग करीब 9.9 परसंट गिरेगा वह इसलिए कि पिछले साल इसी कॉटर में 5000 कोड के आसपास की अतरिक आये थी तो भले साल 10 साल हो कॉटन कॉटर हो यहाँ पर नतीजे थोड़े हलके सब्डूड रहने वाले हैं खासकर कॉटन कॉटर आप नतीजों को देखेगा जहां पर JSW Steel कैसे रहेंगे इसके नंबर से आए जानते हैं आशीश के साथ आशीश बताईए तिपांचु बहुत दमदार नतीजे देखने को मिलेगे पिछले साल के मुकाबले तो दीके छोटे वे इसका बेनिफिट देखने को मिलेगा पिछले साल करी 561 करोड का घाटा दर्ज कि देखने को मिलेगी क्योंकि कीमतों में लगातार बड़त देखने को मिलेगा स्वभावे के मार्जन में भी आपको बड़िया एक्स्पांशन देखने को मिलेगा 11.4% से बढ़कर 35.8% रहेंगे कैपिटा मार्जन कामकाजी मुनाफ़ा देखे 1341 करोड से बढ़कर 9630 करोड टॉप लाइन में 128% का इजाफा देखने को मिलेगा सिर्फ इतना ही नहीं देखे साल दर साल तो पता ही है सप्टो की नतीजे काफी दमदार देखने को मिलेगे लेकिन तिमाईदर तिमाई अगर आप देखे तो सिर्फ टॉप लाइन में हल्की सी गिरावट है लेकिन कामक मुनाफ़े में देखें अच्छी क्रोथ देखने को मिलेगी मार्जिन से माइदर तिमाई 31% से बढ़कर 36% मुनाफ़ा 4198 करोड से बढ़कर 5000 57 करोड जैसे की मैंने आपको बताया और अबिटा प्रती टन के लिए आज से अगर आप देखें तो वाइन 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 भी करोड नजर आगे और क्यों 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 भी अगर आप देखें उनीस हजार 756 रुपे से बढ़कर 25,090 रुपे प्रती टन के आसपस देखने को मिलेगा तो यानि सेल्स वॉल्म केवल ति माई करीब 11% की गिरावट दिखाएंगी बाकि हर लियाद से अगर आप देखें तो नतीजे काफी बढ़ी आएंगे ओके तो यह है आपके लिए JSW Steel तो Reliance JSW Steel दोनों दिगजों के आने वाले हैं आज नतीजे बाजार बंदोने के बाद देखते हैं फिर मंडे को बाजार में इसका कैसा रेक्शन रहेगा नतीजों का तो इंतजार है ही पर कुछ बढ़िया कॉल्स भी आ रही है हमारे एक्सपर्ट की तरफ से अनल जी की स्ट्राटिजी लें उससे पहले एक बार चलते हैं राकेची कुर्णाल जी के पास उनकी स्पेशल पिक के लिए मदा आएं सर दिवांचु के स्पेशल से ज्यादा वेरी स्पेशल पिक है स्टॉक कभी भी ब्रेक आउट के बाद चला नहीं है बट अब जो पैटन है ये स्टॉक के काफी बड़ी उच्छार लगाने को त्यार है और स्टॉक है सन फार्मा सन फार्मा पे एक ओवरवेट ख्रिदारी की राया है एक नेकलाइन टूटी हुई है वीकली चार्ट पे देखें तो एक राउंडिंग बॉटम पैटन फॉर्मिशन बन रहा है तीस तारिक को नतीजे है और नतीजों से पहले पैटन बढ़िया है काफी समय से स्टॉक चला रहा है लेकिन अभी अपनी चुपी तोड करके वापस से तेजी दिखाने के लिए तैयार हो रहा है तो इन सतरों पर बाय करके चलें बिलकुल मौके पर हम खरिदारी की राये दे रहे हैं यहां पर एक बहुत चोटा सा स्टॉप लॉस रख लें 690 का 690 रुपे के रुपे का दूसरा टार्गेट 735 रुपे का तो 735 तक का मूव आपको संट फार्मा में जल्द आता हुआ दिखेगा तो यह है आपके लिए राय इस वक्ता संट फार्मा पर खरिदारी करने के लिए आज से कुनाल जी और राकेज जी की स्पेशल पिक आज के लिए 690 का स्टॉप लॉस और 377 उपर के टार्गेट 720 और 735 के आते दिख रहे हैं आए आते वे दिखेगे एक बड़ी ख़बर और यह बड़ी ख़बर जोड़ी भी वी निवेश्त है हमारे सवादार चेतन भुटानी हमारे साथ 300 कारिकरम में हो रहे हैं शामिल जिनके पास है यह बड़ी ख़बर चेतन बताए क्या है ख़बर किन शेरों को लेकर किन कंप पूर कवर है इंडिन ओवर सीज बैंक और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के प्राइडाइजेशन पे तल चाम को साड़े 5 बजे लगबर पनाच मिनिस्टर निर्मिला सितारमन रोड ट्रांस्पर मिस्टर नितिम गटकरी रेलवेस मिनिस्टर अश्विनिय वैश्वाब और कोल मिनिस्टर भी मिले थे जो एक ग्रूप ऑफ मिनिस्टर नहीं है और अल्टरनेटिव मेकानिजम पे जो 2019 पे यूनियन काबिनेट ने अप्रूफ किया था और स्ट्राइजिक डिसिंवेस्मेंट तो यह जो ग्रूप में सर यह डिसाइड करता है कि क्या स्टेक से कब होन बोली लगायाने का फ्रबंद किया जाएगा क्या-क्या मॉडालिटी इस फिक्स करे जाएगी कि इनको ट्राइक्शन एडवाइस के तौर पे मुलाया जाएगा उसके चलते काफी ज्यादा ताइम लाइन डिसक्शन हुआ इंडिया के मेरे सोर्सिस यह भी बता रहे है कि श बड़ा स्लो हो गया तो उसकी चलता काफी जोरो शोरो से हुई और थर्ड ली मेरे सोर्सिस मुझे बता रहे है कि क्योंकि अद्रिस्टेटिटर इस जो है उसमें रेल्बेस और कोल भी जो शामिल थी तो कोल और रेल्बेस सेक्टर के पीस यूस भी इसमें डिसक्शन में आ तो चैतन जो आपका एक्स भी खबर दे रहे हैं उसमें एक दो सवाल मेरे जो निकल कर आ रहे हैं मैं एक एक करके आप से पूछता हूं पहली चीज़ तो यह कि क्या इस बेठक के बाद अब यह मान लिया जाए कि जो तीन या चार बैंकों के नाम चल रहे थे कि उनमेंसे दो बैंक सरकार निजी करतन करेगी करेक्ड अंधाज में दो बैंकों के नाम सबसे आ गया आते थेak्स पहला सवाल मेरा यह कि क्या आप यह मान लिया जाए कि सेंट्रल बैंक और आईयो भी वह दो सरकारी बैंक ऐसे हैं जो प्राइटाइज किया जाएंगे यह पक्का है? इंडियों नाम लगब नाम फाइनलाइस कर दिए गए हैं और उस पर डिसकेशन हो यह तो मुझे तो यह लगता है पिदाल के लिए और पेलिए बतार हैं कि इन दोनों नाम पर जल्द लग सकते हैं तो सबसे पहली और इंपोर्टेंट चीज तो यह कि यह लगबग लगबग फाइनल है कि सेंटरल बैंक और आयोबी दो बैंक का नीजी करन किया जाएगा तो अगर नीजी करन इन दोनों बैंक का होता है तो फिर इन बैंकों के लिए रेटिंग होने की पूरी-पूरी में आसान काम है नहीं और आर बैंक ने शायद कहीं यह मन बना रखा यह डिसाइड कर रखा कि बजाए नए लाइसेंस देने के जो पूराने बैंक है चाहिए वो प्राइवेट सेक्टर के हो चाहिए पब्लिक सेक्टर के हो जिने चलना चलाना मुश्किल होता वाजी दिख कि इसके दम पर पूरी रिरेटिंग होने की संभावना है पहली चीज़ होगे अब दूसरी बात ही जो कल मीटिंग हुई इस मीटिंग में क्या खास बात हुए चुकि आप कहने कि काफी बड़े मिनिस्टर थे हैं वित्यमंत्री खुथी नितिन गड़करी साब थे हैं रेल अब क्योंकि इसके हर चार से पांच महिने मिलने की बहुत जरूरत होती है क्योंकि स्टाइजिक से लिए कैसी चीज़ है इसमें गवर्मेंट अपना फोकस पूरा लगाने में लगी हुई है क्योंकि उससे काफी पैसा बारत सरकार की खाते में आये गा लेकिन जो सोर से मु कर सकते हैं कि काफी extensive discussions रही होंगी किनके मुद्वर पे क्या क्या किस तरीके से पास्ट्राक करना चाहिए अचाहिए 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 इसके साथ इस्पिंग कॉर्परेशन का भी आपने जिकर किया है कि लिए क्या development हो रहे हैं जड़ा यह भी बताई अदरसल बात यह होती है कि काफी PSU items discuss किये जाते हैं लेकिन कुछ-कुछ items भी क्या कामेंट्स होते हैं वो हमको नहीं पता चल पाता क्यूंकि काफी internal होते हैं का कुछ sources इसको बताने से पहिचके चाहते हैं लेकिन मुझे ही उसमें भी एक चर्चा उठी कि इसको एक्सप्राइट करने के लिए भी Shipping Ministry के साथ कुछ मीटिक्स करें जाए डीपम को भी कुछ आदेश दिये गए थे जो कि अभी हमको Officially नहीं बता है लेकिन Shipping Corporation को भी भी बारत सरकार का focus जा दिये तो यह है आपके लिए पूरा का पूरा बड़ा एक अपडेट Shipping Corporation और साथी साथ दोनों बैंक को लेकर आता हो दिख रहा है थोड़ी देर पहली खरीदारी करने की राय आई थी बैंक पर IOB पर सुमी जी की तरसे सुमी जी देखिए चार्स और अगर यह ख़बर सही अगर होल करना तो क्या यहां से 25-30%-40% की अपसाइट संभव है IOB के चार्स जरा आप देखिए और साथी लगी हाथ अगर सेंटरल बैंक के भी देख पाएं तो दोनों ही बताएं बिलकुर अगर जी मैंने इतना ही टार्गेट दिया है मेरेको एकस्पेक्टेशन है कि यहां से हफते बर के अंदर ही IOB में एक बहुत बढ़ी और बहुत अच्छा अपसाइट मूप देखने को मिलना चाहिए 28 रुपे का पहरा टार्गेट है 30 रुपे का दूसरा टार्गेट है यह दो टार्गेट अच्छी होने के बाद उपर के लेवल और खुल जाएंगे और फिर और तेजी देखने को मिलेगी अच्छा अपसाइट मूप देखने को मिलना चाहिए दूसरा टार्गेट अपने पूछा सेंट्रल बैंक के अंदर भी मोमिंटम बिल्ट अप हुआ है लेकिन उसके अंदर एक उपर में रेजिस्टेंस तूटना जरूरी है जो स्टॉक का उपर में रेजिस्टेंस बन रह अच्छा ने यहां से और मजबूती हो सकती और जाहिर सी बात है आपका कर्णिक्शन आयोबी में ज्यादा है और यहोबी इसलिए त्यादा तेज़ दोड़ लगाता हूँ अभी एक और सोक है उस पर भी एक बार राय ले जाए कुनाल जी जरा स्शीपिंग कोर्परेशन पर भी राय दीजे, ये स्टॉक थोड़ा ठंडा है, आदा परसेंट मजबूत है, इसके चार्ट बताएं. और पिछले कुछ लगबग तीन महीनों से 120 से लेकर के 108 रुपे के एक बैंड में स्टॉक ट्रेड करता दिखा है, तो 120 के उपर ब्रेकाउट आने पर ही नहीं खरेदारी करें, फिलाल वेटन बहुच करें, 120 के उपर ब्रेकाउट होगा, तब ही SCI Shipping Corporation में आपको एक बड़ा पर अपने, आए फिर बाजार पर किस तरह का मूड महौल बन रहा है, डेटा क्या सेजेस्ट कर रहा है, चलते हैं अनल जी के पास आज की मार्केट स्ट्राटिजी के लिए अनल जी हफते की शुरुआत और हफते की एंडिंग में बहुत बड़ा मूड महौल में बदलाव होते हुए दिख रहा है, यूएस के बाजार देखे, फ्यूचर्स लगातार चौथे दिन आपको तेजी में इस समय ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं, डाव फ्यूचर्स इस समय 120-700 अंक उपर बलकि अब तो 135 अंक उपर दिख रहे हैं सर, डेज हाई पर वहाँ पर कारोबार हो रहा है, नाजडाक फ्यूचर्स में आदे परसन की तेजी है और 15,000 का स्तर नाजडाक फ्यूचर्स ने अभी-भी छुआ है सर, तो वहाँ पर बड़िया आक्शन ब बड़ाया है, उस पर कुछ और सक्ती भी करी है, जिसके वज़े से होंग कॉंग और चाइना दोनों ही कमजोरी के साथ बंद हुए, जपान के बाजार आज बंद थे, तो बताएं सर, ग्लोबल मारकेट सो काफी पॉस्टिव हैं, डेज हाई पर हैं, अमेरिकी फ्यूचर्स क्या करना चाहिए? अमेरिकी फ्यूचर्स का मज़ माता है, लेकिन अटलिस प्रॉफिट बुकिंग तो आप करी सकते हैं, तो प्रॉफिट बुकिंग करें या फिर पुट खरीद कर आप अपनी पोजिशन को हेज करके चले, डेटा क्या करें हो बता दूँ, पहली चीज तो यह कि अब डाउन का सहरा देते वे दिखेंगे, तो पहली चीज है कि 15,800 आपके लिए सपोर्ट का काम कर लेगा, उपर में, 15,900 हल्की रुकावट का लेवल है, जहां 45,000 लाग शेयर का ओपन इंटर्स है, इसलिए बार-बार आप वहां पर जाकर रुक रहे हैं, 16,000 आपसे पार नहीं होगा हाईटर्स आपनिंटर्स कोल्स में वहां पर है 16,000, तो बड़ी रेंज 15,800, 16,000 की ए और इसके बीच में 15,900 के आच पास हल्की रुकावट, तो मेरा यह समझना, आज के सेशन में आपको जो क्लोजिंग मिलेगी निफ्टी के, वो कहीं कहीं 15,850 से 15,900 के बीच की कहीं की ल तो आप profit book करके इंतिजार करें ज्यादा बढ़िया है यह होगे बात निफ्टी किये अब आईए bank निफ्टी 35,000 के आज पास आ रहा है कोशिश कर रहा है पार करने की लेकिन पार हो पाएगा मुश्किल दिखता है क्योंकि 20,000,000 का open interest है अभी इसमें दो चीजी है एक तरफ आप देखे तो 35,000 पिछले तीन दिनों से अटेम्ट किया है पार नहीं हो पाया है आज भी हफ्ते का आखरी सेशन है 20,000,000 का हाइस open interest calls में तो अटेम्ट कर रहा है लेकिन हो नहीं पारा यह नेगेटिव चीज है पोजिटिव यह है कि तीनों ही बैंक जिसके रिजल्ट आ पार करना मुश्किल होगा होगा तो सोंवार को होगा आज मुश्किल है तो वहाँ पर आप चाहें तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक कर सकते हैं यह ज़्यादा बढ़ी है बजा इसके की फ्रेश खरीदारी करने के नीचे कहां तक आ सकते हैं तो 34,800 के आसपास अच् प्रॉफिट बुक करने की राय हमारी तरफ से जी दी नतीजे भी आने वाले हैं आज से मंडी की उपनिंग तक तो थोड़ा मुनाफ़ा बुक करना चाहें तो आप कर सकते हैं पर आए नतीजों की हम बात कर रहे हैं और काफी सारे नतीजों का इंतजार है वरुन और आशिश अभी भी हमारे साथ तयार है कुछ और नतीजों की ल वो भी बड़े हैं इसके लिए कहीं आपको ध्यान रखता हैं माजिन्स पे जो की शायद थोड़े सब्डूड रह सकते हैं सालाना आधार पर वॉल्यूम्स में 50% के आसपास की बड़ोती है रियलाइजेशन जो है उसमें सालाना आधार पर करी 5% और तिमाही आधार पर करी 5% के आसपास की बड़ोती होगी बड़ते वॉल्यूम्स के चलते हैं रियलाइजेशन में भी सुदार होगा ऑप्रेटिंग खर्च के खारण माजिन जो है वो दबाव में रहने वाले हैं हमारा आनुमाने सेल्स साल दर साल 47% बढ़ेगी कॉर्टन कॉर्टर साड़े 11% ग गिरने वाला है आगे नज़र रखेगा यह कमनी राजिस्तान की जो फैसलिटी है उसका काम पूरे होने की उमीद लगा लगा रहे हैं अगली तिमाई में तो उसके उपर क्या अपडेट है मांग और कीमतों के लोगे स्थिती क्या है फिलाल यह कमनी से जानना काफी बैतर ह गा तो नतीजे वैसे तो यह थे सालकि डाल अचशे रहाएंगे लेकिन हम इस भलेव सालकिसाल हो और कोटन-काट थोड़े वह प्रिशर में रह सकते हैं змлы बिल्कुल तो मार्जिन्स पर प्रेशर रहेगा बट अधर्वाइस अच्छे नतीजे रह सकते हैं और सिमेंट स्टॉक्स में बढ़िया एक्षिन भी देखा है हमने कल अल्ट्राटेक के भी नतीजे आये थे बाजार के समय वहां पर भी आपने मुव्मेंट आते हूं दिखा तो इसके लिए 215 करोड खाटे के मुकाबले इस बार 58 करोड का मुनाफ़ा जो है कंपनी साल-10 साल दर्ज करेगी कामकाजी घाटा तो 78 करोड का पिछले साल इस बार 152 करोड का कामकाजी मुनाफ़ा दर्ज हो सकता है और आयमें भी अगर आप देखें क्योंकि विक्री ठे अगर आप देखें तो बहुत ही कमजोर नतीजा आपको नजर आएंगे आयमें करीब 28% की गिरावट नजर आएगी कामकाजी मुनाफ़ा करीब 63% गड़ेगा मार्जिन जादे हो जाएंगे कामकाजी मुनाफ़ा तो मैंने बता गिरावट लेकिन मुनाफ़े में भी अगर तिमाई दर तिमाई कमजोर नतीजे रहेंगे जो एक ट्रेंड रहा है अब तक जितने भी नतीजे आपको आते हुए दिखें हैं वहाँ पर तो चलिए यहां पर भी आप कर सकते हैं आज का एक इंट्रेस्टिंग लिंक लेकर वरुन तयार है और यह है जो मैटो पर अब ज देखेंगे तो 62-63% के गेंज पर ट्रेट कर रहा है तो जो आई पयो लेवल पर प्राइसिंग थी और अब जो शेर का भाव है उसमें वैल्यूएशन पर क्या बदला हो गया है और इन लेवल्स पर क्या फ्रेश खरिदारी बनती है किस तरह से कंपेर करें वार्लिव जुम कमांड कर रहा है जब आया था तभी देखी करीब 30% 30 के आसपास मार्केट कैप टू सेल्स था प्राइस टू बुक वैल्यू करीब 12.9 के आसपास था अगर आप ग्लोबल पीर से कंपनी को कंपेर करें तो ग्लोबल पीर्स का जो एवरेज मार्केट कैप टू से वो करीब 9 क के आसपास आता है भले आप चाइनिस कंपनी जर्मन कंपनी नेदरलेंड की कंपनी यूएस की कंपनी डोर डैज जैसे कंपनी अगर देख लेंगे तो डोर डैज भी करीब 16 के आसपास के मार्केट कैप टू सेल्स पर ट्रेट करता है जबकि इसकी लिश्टिंगी करीब 29-30 के आसपास के मार्केट काप टू सेल्स पर हुई थी 12.9 टाइमस П्राइस टू बुक वैल्यू था फिलाल ये 124 के आसपास सेेट कर रहा है तो अब इसका मार्केट काप टू सेल्स जो हो करीब 50 के आसपास आता है और लेफल पर आगर आप देखते जाएंगे तो यह महिंग होता जाएगा मैंने 500 के लेवल तक निकाला यह सोचके कि हो सकता है कि कल को यह उन लेवल तक जाए अगर उन लेवल तक जाता है तो 200 के आसपास मार्केट कैप तो सेज और प्राइस तुबुक वैल्यू 84-85 टाइम्स के आसपास आ जाएगा जो की हर लिहाज से महेंगा होगा कुछ और इंट्रेस्टिंग फैक्ट्रिस कमनी के बारे में यह है कि इन्फो हेज की जो जो मैटो में होल्डिंग है वो करीब 16500 कोड के आसपास जो ओवरार मार्केट कैप है उतना तो केबल जो मैटो का ही हो चुका है और भी कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्र आपको दिखाता हूँ जुबिएंट फुडवर्क्स ये इसका नियर टम जो कॉम्पेटीटर है जो पिज़ा बेचता है पिज़ा बनाने वाले से पिज़ा बेचने वाला या फिर डिलिवरी करने वाला ज्यादा मेंगा हो चुका है तुपइंट टू टाइम्स आफ्ज जुबिएंट फुडवर तो एक लाग करोड से जादा का मार्केट कैप लिस्टिंग पर ही और अनल जी ये इंट्रेस्टिंग बात है जो प्रॉडक्ट्स जो मैटो यूज करते हैं फूड डिलिवरी के लिए उन कंपनीज लेगेसी कंपनीज कई सालों से कारूबार कर रही है उससे जादा की अब थोड़े दिन पहले हर्श गोएंका साब का भी एक ट्वीट था कि मैं भी एक तरह से ऐसी एप बनाने वाला हूं इस तरह से हजारों करोड रुपए फूंकूंगा जितने ज्यादा पैसे मिलेंग उतने ज्यादा फूंकूंगा फिर एक जोमेटो जीसा बनाऊंगा औ इतने थोड़े से वियंग के तरीके से कहा था अब यह मिसमेच रहेगा बीचे देखे ईल्टिमेटली कि जमाना बदल रहा है हर एक का अपना तरीका इंवेस्ट करने का पसंद करने का हरेक्ट हमारे से 2 जनरेशेन पहले जाएंगे मेरे से 2 जनरेशन पिक्र अले मतलब है पॉस्ट ओफिस में सेविंग रखी जाए वहां से फिर लोग धिमे धिमा फाइनिशल एसेट्स में आएं इंशुरेंस खरीदने लगे हैं इस्टॉक मार्केट में इंडिरेक्ली लगाने लगे अब डिरेक्ली और इस्टॉक मार्केट में भी जो पहले एक जमाना था किसकी फैक्टरी कितनी बड़ी है किसके पास कितनी जमीन है बिक एंड मोटार बिजनिस स्टील सिमेंट यह सब चलते रहे अब जमाना बदल गया अब सब क्लिक वाला है किसके पास कितनी कम एसेट्स हैं बिल्कुल उल्टा हो गया जिसके पास ज्यादा एसेट्स से वह मत खरीद तो ये वक्त के साथ इन्वेस्मेंट थीम्स बदलती है आप बदलें तो भी अच्छी बात है आप ना बदलें तो भी आपको जो सूट करें वो उसके साथ रहें लिगा हमारा काम यह है कि जो हो रहा है वो बताना समझाना ज़रूरी तो यह नए जमाने के बिजनेसे यह जिनकी मदद ले रहा है उनके वेलिशन वह नहीं है वही वाली बात है दिमाग का पैसा है जो उन्होंने दिमाग लगाया एक बिजनेस मोडल बनाया वह उसके फाइदे की बात है तो जहन साब से भी एक जड़ा विशेश टिपन ही ली जाए इस पर जहन साब क्या कहेंगे जो मेंटर की दमदार लिस्टिंग पर मैं तो पुरा गलत पढ़ जुका हूं अनिल जी मैं तो रेकमेंड भी यही किया था कि जो स्रफ रिस्क ले सकते हैं और लॉंग टरम इंवेस्टिंग और जिनको स्टार्ट अप का टेस्ट लेना वो लोग लगा सकते हैं ठीक है अब जेनरेशन पीछे जाएं तो अलग अलग चीज़े दिखेगी अभी आगे की जेनरेशन के जैन जी बोल लो या जो भी बोल लीजे बट मुझे लगता कि थोड़ा वैलेशन जरुरत से ज्यादा महेंगा लिस्ट हुए और यह फ्रेंजी है और यह कही ना कही अब आज जुविलेंट फूडवर्क्स में भी गलत पड़ावाँ मैं इन्फोएज में भी गलत पड़ावाँ पहले जस्डायल को अमने 500 के लेवल्स पे सेल भी करवाया जो अच्छा लग रहा है जहां पर इतनी वैलेशन का गेम चल रहा है जहां पर पी इंवेस्टेट्स एक्जि नहीं है वीसी और पी इस वो लोग सुड़ेस्ट अफ इन्वेस्टर्स होते हैं वो लोग इतने सस्ते में बेचके निकलने वाले मुझे तो लगे नहीं तो लोग भी इतनी उम्मिद्दी कर रहे थे मुझे नहीं लगता कि मैं बहुत गांगो रहूंगा और आगे रेक्मेंट भी कर पाऊंगा इस टॉक को कोई बात नहीं है अपने अपनी सोच है बंसल जी भी कुछ कहना चाहिए और एक और चीज है आप और हम तो फिर भी इसके बारे में मूड बना रहे हैं अभी नेक्स किया है यह जो है ना गुरू सबसे बड़ा गुरू मार्केट यह ट्यूशन फीस लेता है और जो आप यहां पर जो फीस देकर सीखते ना वह किसी दूसरे के बोलने में मैं बोल दूँ आप बोल दें मनसल जी बोल दें कोई बोल दें उससे कुछ फरग नहीं पड़ता है आदमी जब खुद पैसा यहां पर देता है खोता है उससे जो सीख मिलती है वही जिन्द की पर याद रखती है बंसल जी कुछ कहना चाहते है या आपके लिए बिगुल अगर शाम को बल्क ब्लॉक डील में किसी हमारे डोमेस्टिक किसी बड़े आदमी का नाम आ गया तो अने जी फिर यह मंडे को थोड़ा सा फिर भागे गाई बिल्कुल यह बात सही है और इसलिए आज सुबह हम कह भी रहे थे कि आप इसे होल करिए बेचने की जल्द बाजी मत कीजिए और अभी मेरी राए बहुत साफ है होल करिए नए तरह के बिजनिस को नए तरीके से देखना पड़ेगा हाई रिस्क हाई रिटन है पुराने त पड़ गया तो जहने में वक्त नहीं लगता तो आपको रिस्क रिवोड समझ में आना चाहिए और फी पैसा लगाना चाहिए और इसका सिंपल तरीका जो मैं आपको बता दू हो यह कि छोटा पैसा लगाई है ताकि आपके लिए रिस्क लिमिटेड रहे कल को कुछ भी खर पूरी की है क्योंकि ऐसा तो हैंनी कि एससे निकी वेल्यू जीरे हो जाएगे बिजनिस तो पूरा एससे लाइट मोडल है है यह नहीं किसी एससे के नाम पर कोई भी चीज हर चीज आपके लिए बाहर से किराय पे मिलती है उसी इसाब से आप करते हैं एग्रीगेटर से प् अगर आपको लग रहा है कि जोमेटो में यह सब क्या हो रहा है इतना बढ़ गया इतना बढ़ गया यह 180 गुना चिंतन इंतन फार्मा बढ़ गया तो आपके लिए विशेश रिसर्च रिसर्च भी क्या कहूंगा इन्फोमेशन वरुन लेकर आ रहे हैं हमारे यह कुछ नह ठीक ही नहीं है पागलपन अफला तून पागलपन मतलब जो शब्द होना चाहिए मतलब क्या क्या इसके लिए शब्द दूनने के पहले वरुन बताओ क्या है वहाँ पे जल्दी से बताओ पहले अनिल जी एक आइप यह जो सतरा सो गुना सब्सक्राइब हुआ है इस बैं बैंक को मिले हैं और करीब सतरा सो गुना जो है इस कंपनी का आइप जो सब्सक्राइब हुआ अच्छा सो डोमेस्टिक और इंटरनाशनल इंस्टूशन जो है उन्होंने इसके लिए एपलाई किया है और लिश्टिंग के बाद यह बैंक जो है वह कोरिया का साउथ कोरिया जो पहले बार इसी इंटरनेट बैंक की लिश्टिंग हो रही है अगर आप वैलिएशन के लिए आज से देखेंगे तो IPO के वैलिएशन की मुताबिच काकाव बैंक का जो वैलिएशन है प्राइस टू बुक वैल्यू पर 7.3 टाइम्स के आसपास है जबकि साउथ कोरिया के बाकी बैंक जो है 0.5 टाइम्स के आसपास ट्रेट करते हैं अब इस बैंक में ऐसा क्या है वो भी आपको समझना होगा देखिए यह सबसे बड़ा डिजिटल बैंक है साउथ कोरिया का और ऑनलाइन मेसेजिंग में कंपनी जो है काकाव एप का हिस्सा है चीन में एंड ग्र 20% के आसपास कस्टमर जो है वह इस कंपनी के पास है और 14 से 19 एज ग्रूप में करीब 40% के आसपास का मार्केट शेर जो है यह बैंक रखता है नो डाउट नया बैंक है नई टेकनोलोजी है काफी बड़ा मार्केट शेर है लेकिन जिस तरसे इस कंपनी को वैलेशन दिये ज कर रहा है वो तो गजब है 1700 गुना सब्सक्राइब होना अपने आप में एक चमत का रहा है कौन से यूफोरिया कुछ नहीं है अब बताओ चमत कार को नमस्कार अनिल जी अब क्या करें हम तो यही है कि बाकी सब ओपीनियन है मार्केट इस गुरु और आद गुरु पूर निमा है फ्रकेट को सलाव बाकी तो बस यही है बाकी जाँ है ऐसा नहीं है वहां की broking industry, हमारी एक बर हमारी एस्सीशिशन साउथ कूरिया गही थी, वहां की industry को study करने के लिए और वहां पे बहुत कम brokerz काम करते ह慌ते हैं, और वहाँ पे बहुत कम ब्रोकर्स और बहुती मजबूत और बड़े इंस्टिउशनल टाइप के ब्रोकर्स होते हैं और ओवरॉल वहाँ पे इस तरीके का जो यह आया है जन सहलाब जो बोलूँगा मैं यह एक्शुली एक्स्ट्रॉडर्णरी मतलब हम सब को एक कही लेना चाहिए कि थोड़ा डरे है बहुत ज्यादा एक्विटी कर्ट हो रखा है चारो तरह तो कॉश्यस रहने का समय ऐसा लगने लगया कि आया हर बड़े आईप्यों के बाद कोई ना कोई खांड होता है ऐसा मैं तो कई सालों से देखते आया हूँ क्योंकि यह एक बहुत अच्छा बैरोमेटर होता है रिटेल इंवेस्टेट्स का तो लेट सी वट हैपन्स बडियस व्याद कोश्यस इंडियन इंवेस्टेट्स मुझे लग रहा कि आप काफी स्मार्टर हो गया अच्छे आईप्यों में लगाते हैं लेट सी पता नहीं क्यों लेकर आप दोल रहे हैं वहां से साउथ अश्या क्यों क्यों कु ले रहा है हमारे तो इतना ही बढ़ा वहां तो सत्रा सो गुना पूरे देश की जीडीपी के बराबर का सर्स्रिप्शन एक आईप्यों में हैं वाव भी गजब है मतलब तो अब जो हम इस इस यूफोरिया का शब्द ढूंडा है कुनाल जी ने हाँ कुनाल जी जो पागलपन अफरा तफी अनाप शनाप रेस्पोंज हाँ इसको क्या कहा जाए अनिल जी इसको उनमाद कहना चाहिए अनिल जी ये सामूहिक उनमाद है और जो अनिल जी अपलाय करने उनमादी है तो अनिल जी बिलकुल उनमाद है अनिल जी एक टिपड़ी में जोमाइटो पर करना चाहता हूं अगर वक्त हो अनिल जी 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 बिल्कुल आ रहे हैं इसी के लिए वक्त और किसके लिए है बागी बताईए अने जी देखें जोमेटो को लेकर के अने जी बहुत सारे लोग परिशान हैं मैं कई लोगों से मिला जिनका एक कहना है कि भी जोमेटो बहुत ओवर वैल्यूड है आपने इनल जी वो देखा भी होगा कि कई सारी कमपनियों का वैल्यूशन जोड़ कर जोमेटो से कमपेर किया गया है इनल जी वो बाते बागे सब ठीक है इनल जी जब मैंने अपना करियर शुरू किया था उस जमाने में अनिल जी सब चीजों का मुल्यांकन डिविडेंट से होता था कमपनियों में शेर में निवेश इंसान इसले करता था कि कमपनियां डिविडेंट देंगी आज अनिल जी कोई डिविडेंट की चर्चा भी नहीं करता उसी तरह अनीलजी आज हम लोग निवेश करते हैं कि कप्पणी मुनाफा करेगी तो अनीलजी अब मुनाफा भी उसी तरह का हो गया है जिस तरह का डिविडेंड है फोकस करना है मार्केट शेयर पर तो जिस तरह की ग्रोथ जो मैटों में हो गया निल जी ये बज़ा है इस तरह के वैलुईशन की तो जो लोग नाराज हो रहे हैं कि बजार में यूफोरिया है या ये जो है उनमाद है मुझे लगता है कि थोड़ा सब नई तरह से सोचना चाहिए निल सही जवाब एकदम बिल्कुल सही बात है वक्त बदल रहा है चीजें बदल लिए और बदलते वक्त के साथ आपको ये देखना पड़ेगा एक जमाना था बिल्कुल ठीक बात है कि बिना प्रोफिट के तो कोई कमसी loss making company हट हम तो लगाएंगे नहीं पैसा वेसा हाल था अब आज कल तो loss making company को गले लगा देगा है अच्छा आप और loss कर सकते हैं और market share बढ़ा सकते हैं आजए कोई tension निये हम पैसा देते ना आप लीजे market share तो वो वक्त के साथ चीज़ें बदलती है बदलते वक्त के साथ investment strategy बदलेगी और बदल रही है उसके साथ हमें चलना पड़ेगा लेकिन चलिए बदलते वक्त के साथ शायद एक company अभी तक बदल नहीं पा रही है कम से कम और कुछ नहीं business model की बात ना करें management की बात ने करें हम सिर्फ और सिर्फ भाव की बात कर रहे है हाँ हाँ 16,000 का निफ्टी हो गया साड़े साथ हजार से सब कुछ बदला है सब के भाव बदले इसके नहीं बदल रहे है और वो है ITC क्या कल के बाद बदलेंगे यह बड़ा सवाल है वरुन ही अमर सर तयार इस वक्त ITC के नतियों का नुमान लेकर वरुन कल क्या कुछ ऐसा हो सकता है ITC के result में कि सोमवार को बदले भाव नजर आए डेफिनिटल अनिल जी वक्त बदलेगा तो भाव भी बदलेगा और इसका वक्त शायद बदलेगा क्यूंकि सिग्रेट बिक रही है बाकी कुछ बिके ना बिके देने वाली है नंबर्स को अगर आप देखेंगे तो जो FMCG कारोबार है वहाँ बैतर गोड़ देखने मिलेगी साल-दर साल कमनी के बाकी होटल कारोबार है वहाँ भी आपको काफी बैतर गोड़ देखने मिलेगी जाहिर सी बाते पिछले साल पूरे तो उसका इंपाक्ट देखने मिला एगरी में 5% और कमनी का जो पेपर कारोबार है वहाँ 20% के आसपास की ग्रोथ होगी कमनी का साल-दर साल रेविन्यूस 30% बढ़ेंगे एबिटा माजिन जो है 29.7% से बढ़के 33.7% मुनाफा 39% के आसपास बढ़ेगा 3,250 कोड के आसपास किया आएगा प्रोफिट थोड़े गिरेंगे लेकिन माजिस जो है वो ये कमनी इंटाक रखने वाली है 33.7% के आसपास की क्योंकि कमनी ने पिछ्टे कूछ कौटर में लगातार प्राइज हाइक की है तो उसका फाइदा कमनी को इस कौटर में मिलेगा तो माजिस इंटाक रहेंगे और क सवाल पूछ के ठग गया सबसे अब की बार फोरे चेंज वागले साब से सवाल पूछोगा आईटी से वागले साब आईटी से पर आप कभी चार्ट देखते हैं आपने भी छोड़ रखा है कि नहीं इसको क्या देखना अनिल जी यह लेवल पर मुझे दिखता है कि यह बाउंस बैक होना चाहिए मुझे लगता हिए 220-222 तक as a trade मतलब एक से दो दिन रिजल्ट अच्छा आएगा इसाब मुझे चार्ट बता रहे हैं और आप जो कह रहे हैं बार-बार की यह लेवल पर बेचना नहीं है लेना है उसके साथ भी मैं सहमत हूँ एक ही चीज़े कि ITC बहुत टाइम लगा लेगा बहुत साइडवेग चला जाएग यहां से अगर आप पोजिशनल व्यू लेते एक से तीन मेने में भी चार मेने का तो 240-250 हो सकता है और 200 के नीचे जिस दिन क्लोज होता है आप काट लीजिए तो आपका डाउंसाइड इस 10-12 रुपे का है और अपसाइड 30-40 रुपे का अपसाइड है ताइम का थोड़ा सा ग्यारेंटी नहीं है मदलब एस्टेमेट नहीं कर सकते है तो आपको अच्छी गैंस दिखा चुका है कुछ दिनों में 212 के करीब है आइडीचे कल आएंगे नतीचे देखते हैं बाजार का रियाक्शन मंडे को कैसा रहेगा इस काउंटर पर पर ITC के साथ साथ ICICI Bank इसके भी आने वाले नतीज़े आईए एक बार ICICI Bank पर भी कर लेते हैं फोकस देवांशी हमार साथ यहार है देवांशी बताईए बाजार का क्या है अनुमान अगर आप मुनाफ़ी की बात करें तो करीब पर साथ परसेंट तक की बड़त का अनुमान लगा जा रहा है क्योंकि प्रोविजिन्स वायो वाय बेसेश पर करीब 50% तक कम होते वह दिखेंगे इसके साथ जो इनाया है उसमें 15-17% तक की बड़त का अनुमान किया जा रहा है मीनली रीटियल असाइट सेग्मेंट और साथी जो क्रेडिट कार्ड बिजनस है वहां से इस पार सहरा मिलता हुआ दिखा है कॉर्पेट बुक में अभी भी इतनी जाद घ्रोथ नहीं देखने मिल रही है इस पर फोकस रहेगा और साथी जो असे क्वाल्टी है हलकी सी कमज अच्छे नंबर्स रहेंगे वाय वाय बेसिस पर देखते हैं तिमाही दर तिमाही किस तरह की परफॉर्मेंस रहेगी आइसी इस याई बैंक की विश्वेज जी दो दिनों में अच्छी तेजी दिखा चुका इसी एसी बैंक लाइफ हाए पर कर रहा है ट्रेड क्या रहा ह तो शायद फ्लैट हो जाएगा मुझे यह लग रहा है आई से बैंक में बहुत ही बीडिफुल पैटन जिसे कपन हैं जिसमें 670 के लेवल से दो नहीं तीन बार रफिल हुआ था तो आज अगर 670 के ओपर विट वेरी स्ट्रॉंग डेटा यह क्लोजर रहा है इस बीट मुझे लगता है और इस एनी माइनर डिक्लाइन टोड़ 670 लॉंग करके जाना चाहिए ओके तो 670 पर खरिदारी करें 680 और उसके बाद 700 के लेवल से आपको आई से बैंक पर आते हो दिखेंगे लाइफ आई पर है काउंटर बैंक निफ्टी को बढ़िया सपोर्ट दे रहा है बैंक निफ्टी 400 पॉइंट्स ऊपर आपको बढ़ी गेंज के साथ ट्रेट करते हो देख रहा है SBI में भी अभी एक मूव आते हो दिखा है और एक बार एक बार जड़ा राय SBI पर भी ले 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 सुमिझ जी से सुमिझ जी अभी एक मूव आया SBI में 430 के लेवल पर कोई BTSD दिखता है सब चलेंगे SBI 440 से 450 के लेवल नेक्स विक में देखने को मिल सकते है ओके तो 440 से 450 के लेवल नेक्स विक SBI में आते हुए देख सकते हैं आई से बैंक अच्छे मोमेंटम में है अक्सेस बैंक, कोटक बैंक इस पर भी आ रही है खरीदारी और साथी बाकी दिगज फ़नांशल्स में भी मूव आ रही है अच्छा एक्षन है, SBI Life यहां पर भी आप तेजी देख रहे है तो बढ़िया मूव है फ़नाशल्स में नजर रखते हैं किन लेवल पर बैंक निफ्टी की क्लोजिंग आती है इंडेक्स की बात करें तो बढ़िया ऑप्शन की स्ट्राटीजी देने के लिए तरियार है जै ठककर स्वागत करते हैं उनका कैश के ऑप्शन के लिए स्वागत है जै गूड आफ्टन बताईए गूड आफ्टन दीप और अनिल जी कल के क्लोजिंग शो में इन फैक्क मैंने दिया था एक पूट ऑप्शन वहां पे तो आसी रुए टागेट साच मॉनी में भी पूट ऑप्शन ने दिया मुझे इसा लगा के साथ सो सावा साथ साथ सो की रेंज को टेस्ट कर सकता है निफ्टी बदन एक चीज है जिसने मार्केट में फिर से हमें प्रिवेस हाइस जो आदली स्विंगाइज है तो चीए तरके उसके उपर निफ्टी को लेके जाने में कामयाब हुआ वह है बैंग निफ्टी एंड डेफिनिटली नो जो हिसाब से वहां पे इधर लॉंग पोजिशन बिल्ड भी इंपोर्टन था था एंड तरके उन्दीन फिर से हमें फोर्स चाहिट उपर में रखना है 503 का अंड सेगेट जो बनेगा वह से सो दस का 53 चेज भी तस यह नो टागेट के लिए बैंक निफ्टी का 35,000 के स्ट्राइक का कॉरॉप्शन खरीदे और यह भी कहूंगा कि डेफिनेटी जैसे आपने भी का कि ऐसे इसे बैंक का रिजल्ट है सो हाई रिस्क रिवार्ड ट्रेडर्स जो है इसका रिस्क के पड़ा जादा हो वही इसमें लेकर चले बिकास वोलेटलिटी डेफिनेटली काफी जादा रहेगी विकास अफ दीस नंबर्स और मुझे सा लग रहा है कि अगर यहां से फिर से निफ्टी को और उपर जाना है तो बैंक निफ्टी लेकर जा सकता है दीप अधर वाइस तो पूरों करेक्शन देखने मिल सकता है हैंस बैंक निफ्टी को चूस किया है कि खरिदारी की रहे है är दीप और ख़रिद्ना है CCL प्रड़क्ट अगबर फिर से यहां पर खरिदारी करने की रहा जाकर यहां डिख लगाता है हमेरे शारे रिटारी हासिल होने के बाद लगता है कि यहां से और तजी बन सकती है CCL products कोफी के दाम बहुत मजबूत होते दिख रहे हैं मैं आपको डेटा बताता हूँ पिछले तीन दिनों में पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन में अंतरराश्टी बाज़ार में कोफी के दाम 25% बढ़े हैं गजब की तेज़ी होती दिख रही है पचीस परसेंट तीन दिनों में बढ़े है इस तरह की स्ट्रोंग डिमांड है ब्राजिल में ये समझा जा रहा है कि पूरी की पूरी तरह से कौफी की फसल खत्म हो चुकिए खराब हो चुकिए और उसके चलते हुए पिछले तीन दिनों में जो अनाब शनाब कोफी के दाम बढ़े उसका सीधा फाइदा सीचेल प्रोड़क को मिलेगा हमें रखता है कि 400 रुपे का स्टॉप्रोस रखकर आपको खरीदारी करनी चाहिए 425 का लेवल चुकिए चुका तो 430 का अगला टार्गेट रख लें 430, 435, 440 यह तीन 55 रुपए उपर के टार्गेट रखें 430 का फाइनल टार्गेट रखें 430, 435, 440 और 450 यह हैं सारे टार्गेट इसके लिए आपको चीचेल प्रोड़क में खरीदारी करनी चाहिए बहुत ही जबरदस एक्षन पूरे के पूरे खाने पीने की कमोडिटीज में होता दिख रहा है और वहाँ पर जो पूरा एक्षन है वो इसवाजे से की ब्राजील के कॉफी प्रोडुसिंग जो इलाके हैं जहां पर कॉफी होती है वहाँ पर तापमान बहुत तेजी से गि के कोफी कितनी डिमांड है तो आपको अगर टाटा कोफी पसंदें ताटा कोफी क्रीदें सिसी एल प्रोडक्ट पसंदें सिसे एल प्रोडक्ट उस्यून शाधा पॉस्यून कमें तौन आप देखकर बताईएगा CCL प्रोडेक्टर चार्ट के लिए मैं कुनाल जी के पास पहुंच रहा हूँ कुनाल जी चार्ट देखिए दीजे अपनी राए अनिल जी देखे बहुत ही जबरदस चार्ट है और जैसे हम लोग कल भी चर्चा कर रहे थे अनिल जी जब आपनी इसको आइडेंटिफाइ किया था एक बड़ा ब्रेकाउट चार्ट पर आता हुँआ दिख रहा था और उस समय अनिल जी एक फ्लैग पैटन का ब्रेकाउट कोफी कोफी कोई भाव हो कोफी खरीदेंगे ज़रूर कोफी बताएं जरा सुमीज जी इसके चार्ट कुछ दिनों से बहुत बढ़िया मौसम हो रहा है तो में को लग रहा है स्टॉक खाली चाय कोफी और पकोड़े से रिलेटेड ही चलेंगे तो यह स्टॉक जो चल रहा है काटा कोफी इसके अंदर बहुत बढ़िया तेजी द की देखने को मिलेंगे और दो सो तीस तक के लैवल भी टाठा कोफी के अंदर देखने को मिल सकते हैं तो और चलने का स्लाद है ताटा कोफी में यह है आपके लिए होन करने के राए टाटा कॉफी भी इसी तरह का बड़ा एक्शन दिखाने की तयानी में तो दोनों ही कॉफी के स्टॉक्स बड़ी मजबूति के साथ आगे बढ़ते वह आएए बढ़ते आगे और अब वक्त है सुमिजी के एक बैतिन कॉल नेने का गुंच दिनों से रोज़ बारिश बरसरी है वहीं पर एक स्टॉक जो मेरे रडार पर आया है वो भी पिछले कुछ दिनों से और उपर का मूब देखने को मिलेगा, स्टॉक के अंदर खरदारी करके चले, existing positions hold करके चले, रेन इंडस्ट्रीस में जो नीचे का support है, 245-246 के असपास का है, वो stop loss लगा के खरदारी करे, एक हफते का व्यू ले, उपर में 265 का पहला टार्गेट बनेगा, 275 का दूसरा टार्गेट बनेगा, तो 265 से 275 के टार्गेट को ध्यान में रखते हुए, स्टॉक में खरदारी करे, एक हफते का व्यू लेके ताम करे. इस बेनेफिट एक बार जान लेते हैं, आशीश से क्या भदलाव हो सकते हैं, वाइदा कारुबार की बैन लिस्ट में. आशीश बताईए, जो स्टॉक है, इस समय बैन लिस्ट में पांच स्टॉक्स, उसमें पहले तो कोई किसी स्टॉक की एग्जिट हो सकती है? इस बिल्कुल दिपांचो एग्जेट होगी, इंडियाबुल्स हाउजिंग फिनांस की काफी लंबे समय से स्टॉक बैन में बना हुआ है, अब फिलाल अगर आप देखें, तो मार्केट बैट पॉजिशन लिमिट असी परसंट से घट गए, 78.87 परसंट होगी है, तो स्टॉक बैन से बाहर आएगा, इंडियाबुल्स हाउजिंग फिनांस यह पक्का है, इसके एग्जेट हो जाएगी, इंडियाबुल्स हाउजिंग एग्जेट होने के लिए तैयार है, और शायद संट टीवी पर हो, तो नज़र रखेंगे, इस पर इंडियाबुल्स हाउ देख निकुमला है, पॉजिशन में, एक सो तीन परसेंट हो गी है, तो वुड़ फोन आइडिया यह तो पक्का है कि बैन में आएगा, इसके अलाबा नम्डी से यहाँ पर भी नज़र रखेगा, 100% है, मार्केट बाइट पॉजिशन लिमिट फिलाल, 95% के मार्क के उपर ह चल रही है, तो यह भी बैन में आएगा, सेल थोड़ी सी प्रॉबाइबिटी है, 96.62% है फिलाल, अगर आप देखेंगे, तो मार्केट बाइट पॉजिशन में अगर हो सकता है कि बजार बंदोर के समय पॉजिशन घट जाए, तो स्टॉक बैन में नहीं आएगा, लेकिन बन रही है, तो आइडिया, NMDC और सेल, यह तीन स्टॉक ऐसे है, जिनकी मार्केट बैट पॉजिशन में जो है, फिलाल, 95% के उपर है, तो 95% जो उपर है, और संभावना है पूरी कि यह वापस बैन में आ सकते हैं, NMDC तो कल ही बाहर आया था, वापस फिट से आते हो देखते हैं कि आज शाम को जब अपडेट आएगा तो उसमें वापस बैन में आया है सेल की नहीं, पर नज़र रखें, तो यह है आपके लिए बैन से बेनेफिट आशीश की तरफ से इस समय, आइए फिर क्लोजिंग की तरफ मूव कर रहे हैं, थोड़ी दिर में अनलजी स अनलजी बढ़िया तेजी बन रही है, जहां तक ग्लोबल मार्केट का सवाल है सर, डाव फ्यूचर्स डेज हाई पर है, डेड़ सो पॉइंट उपर है, जब हमने पहले स्ट्राटजी ली थी तो 130 पॉइंट की मूव दिखा रहा था, इस समय डेड़ सो पॉइंट उपर आ आपको यॉरोप के बाजारों में आती है, अमेरीकी बॉंड येल्ड बढ़कर 1.3% के करीब आ रही है, नाजड़क फ्यूचर्स में भी तेजी है, कच्छा तेल दाइरे में ट्रेड कर रहा है और डॉलर पर भी हम हलकी सी गिरावट देख रहे हैं, क्या करना चाहिए सर, बाजार बंदोने के समय, तो अगर बहुत उपर हो रही होती है, तो मैं पक्के तोर पर कहता है कि प्रॉफिट बुक करके निकल जाएए, मंडे को देखेंगे, लेकिन चुकि जहां होनी चाहिए, महां से 50 पॉइंट नीचे क्लोज हो रही है, तो फिर थोड़ी प्रॉफि बहुत कुछ अच्छा हो गया दुनिया वर में, तो आप 16,000 खुल जाएंगे, बहुत कुछ खराब हो गया तो 15,700 खुल जाएंगे, ठीक है ना, तो उसलियाद से आप अपनी जो भी पोजिशन है, आप एकदम बैलेंस ने, लॉंग और शॉट पोजिशन दोनों के लिए, तो अगर आप लॉंग है, समझो आपने फूचर्स खरीद रखा है निफ्टी का, तो 15,700 कपूट खरीद लें या 16,000 का कॉल बेच दें, लिए अगर आपने शॉट कर रखा है, तो 16,000 का कॉल खरीद लें, ताकि मतलब आपकी पोजिशन आपकी तरफ से हेज रहनी चाहिए दोनों तरफ से वो ध्यान में रखे है, मेरे ख्याल से एकदम बैलेंस्ट आप हैं दोनों ही तरफ से, बाकी रेंज के हाई रेंड पर 15,900 के आज पास, इसलिए हम कहरे रहे हैं कि वहां नहीं खरीदा नहीं, लेकिन बैंक डिप्टी फोर चेंज ठोड़ी मजबूत क्लोज को तो वहां खरीद लेंगे, 34,900 के नीचे जाएगा तो वहां खराब होगा, तो वेट इन वोच है, फ्रिश कोई ट्रेड लेना नहीं चाहिए, जो भी आपका ट्रेड है, उसको प्रोपर हेंज करके चले, यह ज्यादा बढ़ी है, बिल्कुल तो जो आपके पोजिशन है, इसलिए अने जी आप भी आपको कह रहें, कि जिस तरह की भी पोजिशन है, हेज जरूर आपको बनाए रखना है, क्लोजिंग से पहले, पर आइए, मेटल स्टॉक्स में आज सुबा से हम बढ़िया अक्शन देख रहे थे, अभी थोड़ी मुनाफ़ा वसूली आई है, थोड़ी दिन पहले हमने आपको बताया था कि किस प्रकार से जो है, चाइना के टांक्शन में जो है, प्रड़क्शन काट कानाउंस किये गए थे, तीस से पचास पर कट्रोटी करने के कहा गया था, क्योंकि लगातार जो है, चाइना में प्रदूशन बढ़ता जा रहे है, इसके चलते एमिशन काट्रोल करने की कहा जा रहा है, अब चाइना के जो दूसरे प्रांत है, वहाँ पर आपको फोकस करना चाहिए, जियांग सू प्रांत का है, वहाँ पर जो है स्टील में जो कहा गया कि आप अपना जो पादन है, इसे पिछले साल के मकाबले आपको पुछाल देखने को मिला, वैसे भी अगर आप देखें तो चाइना में कई राज्यों में कई प्रांतों में अगर आप देखें तो बार आ गए, तो उसके चलते भी जो एक प्रड़क्शन के उपर इंपाक्ट पड़ता है, उसका भी एक असर देखने को मिलेगा, इसके अ अगर आप देखें तो आयन ओर की फ्यूचर्स जो डालियन कमोडिटी एक्चेंज पर काफी अक्टिव ली ट्रेड करते हैं, वहां पर काफी गिरावट आई है, और मई के उच्च तर से अगर आप देखेंगे तो आल्मोस 17 पर से नीचे आ चुके हैं, तो स्टील सेक्टर ओके तो यह है आपके लिए मेटल काउंटर्स पर दमदार आक्शन जो बनते हुए दिख रहा है, नज़र रखते हैं, आज थोड़ी अब मुनाफ़स फिल ट्रोड्स अंड आ रही है, NMDC शायद बापस बैंड में भी आते हुए दिख सकता है, बट अधरवाइस मेटल में आज आपने अच्छा आक्शन दिखा है, एस्पेशली फर्स आफ में काफी अक्टिव रहें लगभग सारे के सारे मेटल काउंटर्स आपके लिए, पर क्लोजिंग की तरफ मूव कर रहे हैं और कुछ और काउंटर्स जहां पर आपको अच्छी तेजी आते हुए दिख रह है अच्छी मोव आ रही है आज 10% उपर का अगर पुजिशन है तो मेंटेन करें या इन लेवल से भी कोई ट्रेड दिखता है कि नहीं दिवांचो आपने बहुत ही एक बढ़िया वाला स्टॉक अडेंटिफाय कर रहा है नीट क्लीन क्लियर रिवर्सल है कल के सतर में एक ब्रेकडाउन था पूरा का पूरा रिवर्सल हुआ है पिछले दो दिन के हाइस के उपर स्टॉक निकला है तो काफी भेतरिन ड लगा सकता है 368-370 के लेवल्स शॉट टर में दिखा सकता है ओके तो 368-370 के लेवल्स शॉट टर में आपको आते हुए देख सकते हैं CSB बैंक इस पर आप रखिये नजर अच्छे मोमेंटम में एक काउंटर आपको आते हुए दिख रहा है इसके साथ ही कुछ और आपको अच्छी तेजी बन रही है महिंद्रा हॉलेडेस इस पर भी रखिये नजर क्योंकि महिंद्रा लाइफ की कबर हमने आपको सुबा बताई थी कि कैसे ये बोनस शेर पर विचार करेंगे 28 तारीक को 29 तारीक को महिंद्रा हॉलेडेस का भी मैनेजमेंट मिलने वाला है बोनस शेर पर विचार करने के लिए महिंद्रा हॉलेडेस पर एक बार जरह रहे दें वागले साब 5% उपर है और जब ये खारबार आई थी मांकेट आश में तब एक बड़ा स्पाइक आया था गेंज होल्ड करके क्लोजिंग के तरफ जा रहे हैं सरु दिपांसो मुझे लगता है 300 और 340 ये रेंड में स्टॉक अटका है मुझे कोई बहुत बड़ी मुह नहीं दिखती पर ऑंद डाउन साइड मुझे नहीं लगता 300 भी ब्रेक होगा तो रेंज बाउंड है साइडवेस मोमेंट लगता है मुझे ज़्यादा थी चले साइडवेस है थोड़ा रेंज बाउंड रहेगा बट खबर के दम पर इस टॉक पर आक्शन आपको जरूर आते हो दिखाए एक स्टॉक जो आज थोड़ा नतीजों के लिस्ट में इग्नोर हो गया पर्सिस्टिंट सिस्टम्स सुमिझ जी ज़रा इस पर राय दे आट जो स्टॉक का स्ट्रक्चर तो मजबूत है लेकिन इसमें फ्रेश बाइंग एक फोड़ा सा वेट करें एक्जिस्टिंग पोजिशन्स होल्ड रखके चल सकते हैं स्टॉक जब तक नीचे में सपोर्ट लेवल नहीं ब्रेक करता तब तक कोई दिक्कत नी है स्टॉक का जो स से खुल करता है ओके तो यह है आपके लिए पर्सिस्टिंस सिस्टम कुनाल जी क्लोजिंग से पहले एक क्विक कॉल जिंदल स्टेंलेस पर भी इस पर एक और फ्रेश स्पाइक आते हो दिख रहा है इस समय सर्देपांचू पूरे बजार में आपको ऐसा दूसरा नहीं लगता कि कोई और दूसरा पैरलल आपको देखने को मिल रहा है तो बिल्कुल जैसल अभी एक ब्रेकाउट आता हुआ दिख रहा है जिनके पास भी पोजिशन है होल्ड करें नहीं खरीदारी विज़स्तरों पर कर सकते हैं बिल्कुल तो जिंदल स्ट्रेंलेस पर रखें नजर आए एक कॉल जै दे रहे हैं जै का जैकपॉट जै बिगुल नहीं बजा रहा हूँ टाइम कम है कॉल बता दीजिए जी दिपानुशू, 1440 के स्ट्राइक का कॉल ओप्शन खरीदना है यूबील का जो गरीब आपको 21-22 रुपे के रेंज में मिलेगा यहां पर स्टॉप लॉस आपका रहेगा 13 रुपे का एन उपर में जो फर्स टागेट इसका बनेगा 35 रुपे का सेकेंड टागेट जी दिपानुशू, 1440 का कॉल खरीदने की है आपके लिए राय, एवेंट पैक्ट हफता था, 4 ट्रेडिंग दिन रहे, मिडवीक हॉलिडे थी पर जो हफते की शुरुआत थी और जो हफते की एंडिंग है वो दोनों opposite sentiment के साथ होती हुँ दिख रहे है, बड़ी गरावट उसके बाद शांदार recovery और भारतिय बाजार आप देखे, 15900 का लेवल चुआ पर 15850 के करीब निफ्टी क्लोजिंग के लिए तयार है और 35,000 के आसपास बैंक निफ्टी क्लोजिंग के लिए तयार है, ICICI, ITC, नतीजे से पहले दोनों स्टॉक्स में बढ़िया action 3% की तेज आती भी दिख रही है, SBI, Axis Bank, Kotak Bank, यहां पर भी अच्छी खरीदारी दिखी, SBI Life, Tata Consumer, HCL Tech, Bajaj, Finserv, M&M, यह भी कुछ काउंटर्स जो पॉस्टिव रहे, हाला कि जो बाजार का रुजान है, वो declines जादा है, advances के मुकाबले अगर आप देखे, 30 nifty stocks, negative trading में close हो रहे हैं, Tata Motors पर आज फिर से गिरावट, 2,2% नीचे, यह काउंटर, Grasim, L&T, मंडे को इसके नतीजे हैं, उससे पहले कमजोरी, Reliance Industries, HUL, IOC, Asian Paints, Divis, NTPC, Tech Mahindra, iSher, यह भी कुछ काउंटर्स जहां पर weakness और HDFC Bank, पुरा ही हफता खराब रहा है, इस काउंटर के लिए, आज भी हलकी कारोबार की बात करें, तो गिरावट आपने देखी है, Vodafone Idea 10%, जो Supreme Court ने खारीज कर दिये, AGI Recalculation की मांग, Indus Towers, ICC, Lombard, Nalco, Muthut, IDFC First, पर उसके सामने बढ़िया गेंस, Jublin Food, लगातार दूसरे दिन, India Bulls Housing, शायद Banless से बाहर आ सकता है, Max Financial, ACC, Ambuja और Vedanta, कुछ और पर आते हो दिख रहा है, लगभग 65% की तेजी के साथ बंद हो रहा है, JSW Energy 10% उपर 240 के लेवल पर क्लोज हो रहा है, तो अरल जी, ब्रॉडर मार्केट, कैश मार्केट, IPOs, जबरदस्थ आक्शन वहां पर सर, 15850 के पास, Nifty की प्रोविजन क्लोजिंग और 35,000 पर Nifty Bank की प बिल्कुल दीप, तो फाइनली एक अच्छा ट्रेडिंग सेशन और हफ़ते का अंत आपके लिए कह सकते हैं कि बढ़िया होता हुआ नजर आ रहा है, 35,000 पर Bank Nifty की समापती और 37,000 निफ्टी भी आपका 15,850 के आसपास बंद होता हुआ, बाजार बंद होने के बात का एक् खेलेंगे, कौन सा खेल खेलेंगे, उनका पसंदाय स्पोर्ट कौन सा होगा, स्पोर्ट कौन सा होगा, यह हम जाने के उससे पहले बता दूँ, आज शाम का विशेश आयोजन क्या है आपके लिए, साड़े चार बजे आपको Commodity Market का weekly round-up मिलता है, वो आज भी मिलेगा, व और जिस तरह से दाल के दाम काफी तेजी से बड़े जमाखोरी पर रोक लगाने की बात थी, लेकिन बाद में जो रिपोर्ट आई, उसमें यह पता चला है कि ऐसा कुछ हुआ नहीं है, सरकार ने टेल और तिलहन की जमाखोरी को खारीश कर दिया है, आगे अब इसका क्या पड़ेगा, किस तरह का ओट लूक रहेगा, यह साम को साड़े चार बजे बात करेंगे, पांच बजे आपकी ख़बर आपका फाइदा में, हम महराष्ट में जो जब्रदस मौनसून की मार पड़ती भी दिखरी है, बारिश से तबाही मची है, उस पर हम विशेश चर्चा करेंगे, कहर गाउं शेरों में जारी है, ने सिर्फ महराष्ट बिल्कि देश के पूरे कई इलाखों में इस तरह का माहूल बना हुआ है, आखिर मौनसून की बारिश इस तरह से क्यों आ रहे है, एक्स्ट्रीम पैटर्न क्यों हो गया है, हमारी तैयारिया धरी की धरी क्यो हुवे गाउं शेहर, रात आठ बजे, इंदिया 360 डिगर में बात करेंगे, आज की कवर स्टोरी होगी, टेली कॉम सेक्टर को लेकर, टेली कॉम कंशिया वोड़ा फोन भाड़ती है, याची का सुप्रीम कोट ने खारीच कर लीगी, जिसमें उनने ये मांग कि तेकिए, ए आपके लिए कुछ भी नहीं बदलेगा, हर एक पहलू की पड़ेंगे, जांच परताल आसान बाशा में, एजी आर बरकरार ग्रह को पर मार, दूसरी कवर स्टोरी है, चीन के राजपती शी जिन्पिंग टिबबत की सीमा पर पहुंच है, कई सालों में ये पहली बार हुआ जब चीन का कोई राजपती टिबबत पहुंचा है, जिन्पिंग के इस दोरे के क्या माइन है, चीन का क्या मकसद है, बताएंगे, बॉर्डर पर जिन्पिंग आज शाम आठ बिजे की एक और कवर स्टोरी, इसके लावा धेर सारी और भी खबरे होंगी, जो आपके लिए ह आगे, वो देखना मिस्की मत कीजिएक आख एकलते और में लोगों किछी जो मैंने बात की ती तो आज से ओलमिक भी शुरुव हो रहे हैं आई फोड़ा बहुत कम चैदा हरा है इंटर्स सकता है, तो औलम्पिक में आईये आए आप लोगों से शुरॉवात करता हूँ पूछता हूं कि अगर आपको मुका मिले तो आप ओलम्पिक में जाके किसके साथ आप क्या गेम खेलना चाहेंगे किसके साथ जो भी मतल rupees मन में थोर्ट हो जो चल रहा हो वह पूई नया आपको लाना हो तो कुनाल जी आप ही शुरुद कीजे अनिल जी देखे सबसे पहले तो खेलने की बात है तो अनिल जी मुझे जो भार तोलन है यानि की वेट लिफ्टिंग करने का अनिल जी मुझे मन है और उसकी वज़ा अनिल जी क्या है कि जैसे आप मैं वेट लिफ्टर्स को देखता हूं टीवी पर तो क्या है कि वो पहले एक जटका देते हैं अने जी आधा वेट उठाते हैं और उसके बाद दूसरे जटके में अने जी उसको पूरा उपर ले जाते हैं स्नैच वेट लिफ्टिंग शायद उसको कहते हैं तो अने जी बिलकुल वैसे ही अने जी शेर को खरीदना होता है आप खरीदते हैं पहले अने ज स्पोर्ट में इंट्रड्यूस करना चाहता हूं जिसका नाम है बियर वेट लिफ्टिंग बियर रेस्लिंग जाने कि भालू की कुष्टी तो अनिल जी उसका मैं कोच बन जाऊंगा और कई सारे भालू ऐसे हैं इनको अनिल जी धूल चटानी है तो इसलिए अनिल जी यह स्प होने के बाद कोच बनता है तो पहले आप अनिल जी तो ठीक है अगर आप तयार नहीं है तो वागले साब को तयार किया जाए कि वह भालू से कुष्टी करें लेकिन यह वाला एस्पोर्ट थोड़ा दमदार लगा मज़दार लगा अच्छा जै बताएं आप क्या करेंगे कारण यह पहले तो मैं बदा करनी है करना है जाएं कुछ ज्यादा मेहनत करनी है बहुत सारी ओLliम्पिक्स में वेट-्लूरर्वट नगी ऐस से थारी कोई एक्सराइस करने की ज़रोत नहीं है जो गुरुपूर्णिवा के दिन बहुत ही फेमस है द्रोणाचारिया की और अर्जुन की दॉनेल जी अर्जुन जैसा अरचरी प्लेयर बनना चाहूंगा आर्जुन जैसा अर्जुन की वहाँ पर उपर खाली लिग दें वह बीश में जो सेंटर जिस गोले पर आपको निशाना लगाना होता है वह अगर निफ्टी या बैंग निफ्टी लिग दिया तो अपने आप आप आपका तीर आप ऐसे भी चलाएंगे न जैसे गुमते गु अख्री तीरंदा जी करना चाहते है बहुत बढ़े आएब आपका अच्छा हां तो सुमिज जी आपका या इरादा है अनेरी जो सब गेम खिलते हैं मेरे गेम नहीं कहलना मेरे को नया गेम अंड्राइव करना है जो जादा लोगों को पता भी नहीं कर और सुछ सिर्फ आई जंदा लो, उच्छालो, मारो, एम हो गया का तो अंबास सुमीजी आप तो बड़े बन जाईए सुमीजी एक जनरेशन पीछे चल रहा है वाँ, आईए चाहा है चलिया जिस तरह सुमीजजी चोटे-छोटे शेरों को उपर उठाने का काम करते है मैंसे चोटे-छोटे खेलों को उपर उठा कर नोगर्डो सुमीजी ला जाओ आजए डाज़ा, वेरी नाईस अच्छा विश्वेज जी आपका क्या राजा है अब ने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया चोटे चोटे शुटे शुटे स्मोर्स का मैं मतलब सुविद जी से बात करना चाहूंगा शोक के बात न कि उटके क्या विचार है गिली डिंडा को लेकिए बहुत ही फ़नी आंसर दा उनका जहां तक मेरी बात है अनिल जी तो मैं बॉक्सिंग खेलना चाहूंगा अभी तक टोटल इंडिया का परफॉर्मन्स काफी पूर है अभी रिसेंटली तुफान मोई रिलीज हुई है और मेरा बचपन अनिल जी मैं टाइसन को देखे हुए और रोकी देखे हुए गया है और सिंड्रेलम वगेरा मोई देखे तो मुझे बचपन से काफी शौक है बॉक्सिंग का मेरे ओफिसमे आगर आप देखेंगे तो मैं ने बॉक्सिंग का पंचिंग वाग भी लगा हुआ हुआ है तो मैं अपने प्री टाइम में अनलजी शाता हूं कि इससे दो चीज हो जाएगी पहले तो मैं थोड़ा फेटिव हो जाओंगा दूसरा मार्केट के इतने पंचीस खाने के बाद शायद ओपोनरंट के पंचीस खाना थोड़ा एजी लगे तो तो इस बीजन मैं शायद बॉक्सिंग को र हमारे साहरे पैनलिस्स मिलके आप बोलें इसी वीकेंड पर आपके गढर आ जाएं एक साथ आपको प्रेक्टिस दें एक के टिकर के देंगे तो आपको मेडल लारन से कोई नहीं रोक सकता है तो बंसल जी तयार है विश्वय जी को एक साथ ट्रेणिंग देने के लिए एक एक में तो हमारी दिक्कत हो जाएगी जी तो चलिए ये तो बात रही चलिए बंसल जी आप बताईए आपका क्या प्रसेंज़ा खेल है? प्लेर को छोटके दूसरे कish नदे तो में अनिल जी कुनाल जी के लिए योगा अनिल जी ओर बजाएगा और अनिल जी डेखेंचें boca सिरफ योगा नहीं होता है ये तो चरहेगों जो फोन योगा यहां पर आर्टिस्टिक योगा होता है, आर्टिस्टिक पेर योगा होता है, फ्री फ्लो योगा डांस होता है, फिर प्रोफेशनल योगा होता है अनिल जी, प्रोफेशनल योगा जो हमारे अनिल सिंग भी जो आप करते हो अनिल जी, तो यह सब अनिल जी योगा मैं इंट्र प्रदूसर ने लिए वाह एक इतना दूसरों के लिए मतलब दिल में दर्द है आपके बंसल जी वाह आज पता चला मतलब उनको करने से रोकेंगे नी करने देंगे फिर उनको पिटाई होगी उनको दर्द होगा उसके बाद सोलिशन देंगे वेरी गुड़ दोस्त ऐसे होना कि ऐसे स्टॉक्स लाएं जो सिधा टार्गेट इट करें अब उसके अलावा में नया जो है और गिली डंडा वाला भी मेरे उसमें आया दिमाग में कि गिली डंडा, काइट फ्लाइंग, कंचे घिनला बच्पन में यह टाइप के गेम सगर हो जाए तो इंडिया को जो ऑलि जैपूर में, तो मैं देखता हूं कि काइट काइग अने से कुछ ना कुछ तो गोल्ड मेडल अपने इंडिया को मिली जाएगा, ऐसा मेरा मानना है, बागी तो पंजया खेलना बहुत अच्छा लागा, हवा में बाते करना विसा, नहीं नहीं, हवा में बाते ही हवा में स् जाने का नाम ही निले, तो बंसल जी के खुले निले आकास में जैन साब की पतंग तो जैन साब की पतंग तो मजा आएगा अगर ऐसा खेल आजाए, पर सर आप भी बताएए, बाकी एक्सपर्ट से तो जान लिया उनका खेल क्या रहेगा, अगर आप कोई ओलिम्पिक्स में जाने का मौका मिलने, तो कौन सा खेल खेलना चाहेंगे, सर? इते हैं, सबसे बड़ी बात यह हैं, सबसे बड़ी बात है के आपके अंदर हमेशा है श्री से यंग रहता है और मतलब मैं ग्रावन्द वाले जो बात करा हूं यह सबसे बढ़ा बात हैं तो चलिए यह है Sí मेरी छोटी सी इंस्टेंट मस्ती की पार्शाला आप सब लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद वक्त देने के लिए और सोंवार सुबह आप सबसे होगी मुलाकात मुझे और दीप को दीजिए इजाज़त नमस्कार